वीकेंड पर एक ही बिल्डिंग में काम करने वाले कोवरकर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तक कोई भी आने ने वाला था काहनी में ट्विस्ट तब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजिए अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन ग्यारेक्टर जैनिवर को आफिस में काम करता है देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी वो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ जगड़ा हो गया था इस वाज़े से उननी ब्रेक अप कर लिया था पर वीकेंड पर जाकर वो से सप्राइस करने वाली थी इसके बारे मिवह एक इमरी लिगती है पर इसे सेंड नहीं करते क्योंकि ये Gonz था नेक झें में हम अमारा और एक मेन क्यारेक्टर देखते हैं जिसका नाम है गाय यह भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था यह दोनों अलग-अलग फ्लोर उबर एक ही लिफ्ट में चड़ें गाय जेनिफर से मिलते इसे कंफरेबल फिल कराने के लिए जोक स्वेगरा करना रहा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरे को नोटिस किया कैमेरे में वेव इगरा करते हैं पर दूसरी साइट पर कोई भी नहीं था यह फोन करकर किसी कहल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ्ट में यह पास दिनों के लिए ट्रैप्ट है सायद इसी वज़े से स्टग हो गई है काय को अचानक से आईड़ आया कि लिफ्ट के उपर से यह एक्जिट हो सकते हैं हर लिफ्ट में एक्जिट होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी हाइट नहीं थी फिर वह चुक कर जनीफर को उपर की सिलिंग चेक करने के लिए गहता है जनीफर के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत flire कि आ पर कुछ भी नहीं हुआ एक गंटा बीद गया और जनीफर रियलाइस करती है कि अब उसकी फलाइट उससने मिस्ट करती है तो गु लाग में कहता है वाइन की बाटल ओपन करने के लिए मेरे पास ओपनर भी है जेनिवर ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्ते हैं उसने विरबानी पी लिया था वो गाय को एक चॉकलेट डे दिया उसने कहा अब हमें सारी च कहा कि एक नैचरल चीज है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूडने के लिए गएती है और फिर टॉलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेब्ट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लिफ में जो ड्रॉइंग बनी थी उसी ड्रॉइंग क के बार में उसे कहा उसे सप्राइज देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बार में कुछ भी पता नहीं था यह दोनों रेलाइस करते हैं कि वो कितने सेम है गाय ने फिर वाइन की बोटल खोल ली टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे की ड्रॉइंग बन लगे दोने भुगे थे तो जैनिफर ने कहा कि सब्जेक्ट हम चेंज करते हैं अलग-अलग टॉपिक पर डिसकस करते हुए एक दूसरे के पार्टनर के साथ क्रीजी स्टोरी ये बताने लग जाते हैं जैनिफर गहती है कि एक बार में मेरे बॉइफ्रेंड के साथ फिर दोनों यही बड़ इंटिमेट हो जाते हैं इंटिमेट होने के बाद गाय ने जैनिफर से गाँ तुम्हारे प्यार में पढ़ सकता हो ये बाद जैनिफर को बहुत ही अजीब लगी वो उससे गयती कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना जाती थी गाय को इस बात में बहुत हर्ट कर दिया वो गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुमें कुछ भी फील नहीं हुआ जैनिफर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो उ सकती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अचानक से गाय का बिहेवेयर चेंज हो गया वो अबने मोबायल में उसे CCTV फुटेज दिखाता है कि मैं रोज तुम्हें देखता हो तुम जब काम बढ़ाती हो काम से जाती हो हर रोज में तुम्हें ही देखता रहता वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जेनिवर को जुट कहा था कि इसी बिल्डी में अकाउंटन्ट है उसने कन्वेस किया कि सब कुछ मैंने प्लान किया था वो जैनिफर के साथ एक दूसरे को जानने के लिए चांज चाता था वो चाता था कि जैनिफर उसे पहजाने इसी वज़ेस उसने सब कुछ किया था वो अपने बॉकिट से चावी निकालता है और लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूँगे तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भूगतना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाय ने लिफ बंग कर दिया जेनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करने की कोशिश कर दिया पर गाय ने उसे पकड लिया जेनिफर स्टगल करते हो लिफ्ट की की को मार देती है और इस वज़े से तूट गई थी अब एक्चॉल में इस लिफ्ट में गए थे हैं जैनिफर गुसा होकर अपने शूर से गाय को Unconscious कर देती हैं उसे चेक करने के लिए आई पर गाय conscious था उसे भी मार कर बेहोश कर देता है जैनिफर के होश में आने के बाद गाय उसे कहता है एक बहुत ही अच्छा प्लान था यहां लिफ में हमारे बीच में कोई भ लिफ्ट में हो गए हम एक दूसरी से मिले एक दूसरी को जाना और ब्रेक अप भी हो गया जैनिफर अब भी बहुत गुस्सा थी वसने अपने फियांसे के लिए जो गिफ लाया था कि गाय ने चेक किया इसमें एक अच्छा-चा शर्ट है जो गाय पहन लेता है गाय के बास गिफ्ट है जिसमें सीगार, लाइटर और एक कटर है गुस्से में गाय ने लिफ्ट का एक लाइट तोड़ दिया फिर उसे आइडिया आता है कि या लाइट बदलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के पॉटल से उसने छट पर मार कर उसे खोल लिया वो उसे जो बात सुननी थी यही जनिफर ने कहीं वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा टाइम स्पेंट किया मैं तुम्हें धोका क्यों दूंगी गाय भी फिर उसे हेल्प करने के लिए मान जाता है और जनिफर उपर आके उपर आने के बाद जनिफर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रसी बना कर उपर आ जाता है जनिफर ज़रा जादा उपर चली गई थी वो डोर को पकड़नी वाली थी तब नीचे से गाय आया और उसे पकड़ क फीसे लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जेनिफर होश में आ गई लिफ्ट तैस नहीं थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनान के लिए कोई भी आने नहीं वाला जेनिफर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुमें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोट में जुटी सावित नहीं हो सकती तो मैटकोस न तुम बहुत ही ब्यूटीफूल थी वर मैं एक सिकुरिटी गार्ड हो इस वज़े से मैं कभी भी तुमें अप्रोश नहीं कर पाता मैं हमेशा से सिकुरिटी गार्ड नहीं था मैं एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुमें बताई थी क कार में मेरी कोवर कर के साथ मैं इंटिमेट हो रहा था तभी उसका एक्सिडरंट हो गया उस पर चार्जेस लगे पर गाये के पास बहुत सारे पैसे थे तो six months में वह बाहर आ गया पर बाहर आने के बाद उसे कोई भी काम नहीं मिलता था स्लोली स्लोली उसके financial situation खराब हो गए और उसे security guard का काम करना पड़ा वो जैनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी old life को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया Nixon में हम देखते है कि Matt के साथ काम करने वाला security guard ये अपनी girlfriend को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुट्टी ली थी वो वापस आने नहीं वाला था पर girlfriend को यहाँ लेकर आया वो notice करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने camera में जैनिफर और गाय क लिफ में देखा वो जल्दी से उनकी help करने के लिए पहुश गया फ्रेन आया और लिफ को open करने की कोशिश करता है पर ये सिर्फ थोड़ी सी open हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस जाता है तबी गाय जैनिफर पर हमला करकर उसे बेहुश कर देता है वो वाप दिया नीचे आकर उसने shower लिया कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने friend की girlfriend को उसने notice किया वो इसके boyfriend के बारे में उसे पुछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया girlfriend जड़ा suspicious होकर यहाँ से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार ढालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो लेकर गया वो थ्रैश कैन में पेट्रोल वेगरा डाल कर जेनिफर की body को जला देने वाला था वो जब ड्रंक खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी मे बैठ गी और आगे चलीगे उसने पीछे देखा तो गाए अभी जिन्दा था वो बहुत जादा गुसा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को इस बिड में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डालती है इसी के साथ यह मूवी एंड हो गए अगर आपको वीडियो अचलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इटिवेशन आइकोन दाने मत भूल हम फिर से मिलेंगे और एक नमूवी के साथ तब तक लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया है